बीती राज से ही जिले में इंद्रदेव की महरबानी बनी हुई है भारी बरसाथ के चलते जहां सड़की समंदर में तबदील हो गई है तो वहीं आम जन जीवन का हाल बेहाल हो गया है शेहर के कई मुख्य रास्ते बंध हो गए है तो नवलगर पुलिया के पास जल भराव के चलते हाथसो के अश्रेंका भी बने हुई है सड़क पर करीब पांच फुट तक पानी जमा है तो शेहर के आधा दरजन से अधी किस्थानों पर भारी जल भराव है रेल की पट्रियां पानी में डूब गई है तो भारी बरसात के चलते यातियात भी बाधित हुआ है रेल वे अपने निर्धारित समय से लेट चल रही है तो वहीं शेहर के लोहारू मार्ग बस स्टेंड रेल वे स्टीशन सहीत आधा दरजन से अधी कॉलोनी में जल भराव के चलते काफी परिशानियों का सामना हो रहा है शेहर के मुखे सडके पूरी तरह बंद हो गई है लगातार बरसात से जहां आमजन परिशान है तो वहीं बरसात के चलते किसानों के चहरे पर खुशी लोटी है जले के अधिकतर इलाकों में फसलों की बुगाई हो चुकी हो और ये बरसात उनके लिए अमरत का काम करेगी लेकिन कई जगह आफद बनकर भी सामनी आई हैं शेहर के राधा किशन पुरा अंडर पास में पानी भरने से शेहर में लोगों का आना जाना बंद हो गया है करीब 15 किलोमेटर दूर रास्ते चल कर लोग शेहर में पहुच रहे हैं बरसात से हालात बच से बत्तर बनते जा रहे हैं तो वहीं जिला प्रशाशन जलनिकासी को लेकर कोई ठोस कदम नहीं कर पाया नवलगर पुलिया पर हुए जल भराव में कोचिंग शातर की मौत होने के बाद सिकर शेहर बंद रहा था और जनता ने जलनिकासी को लेकर प्रदुर्शन भी किये थे तेकिन आज भी हालात वैसी के वैसी बने हुए है